अज एक बहुत इंपोर्टन नियूज आपके साथ डिसक्स करने थी कि CBSE ने 2nd March 2020 को एक सर्पूलर निकाला था 1st मही से लेके 15th मही के बीच में Yes, Class 10th and Plus 2 दोनों का ही result जो है That will be declared somewhere between 1st में to 15th में इसके साथ साथ उनने बोला है कि जैसे declare होने के बाद कुछ बचों को satisfaction नहीं होती है कि उनके marks इतने आ सकते थे उननों ऐसा लगता है कि उनके marks जादा बनते थे तो उसके लिए उनने उनने उसके अंदर काफी सारे जो procedures दिये हैं वो मैं आपके साथ discuss करूंगा आपको वो document भी दिखाऊंगा जो circular उनने जारी किया है तो उसके अंदर उनने जो बाते कहीं है वो बहुत important है कि अगर आप चाहो तो photocopy जो है अपनी answer booklets की वो भी निकलवा सकते हो आप अपने marks verify करवा सकते हो इवन आप revaluation बर सकते हो तो जो उसका proper procedure है वो मैं साथ साथ में आपके साथ discuss कर लूँगा So please बने रहेगे इस वीडियो में Thank you very much Okay, जैसे कि हमें पता है कि जो CBAC है वो एक बहुत ही ज़ादा एक student friendly जो है वो अपनी अप्रोच रखता है students के regarding तो इसलिए उन्होंने एक बहुत important circular जो है 2nd March 2020 को all head of the institutions which are affiliated to CBAC वालो को जारी किया है इसके according उन्होंने कहा है कि अगर कोई student जो है यहां कोई photocopy लेना चाता है यहां कोई revaluation करवाना चाता है तो उसके procedure को उन्होंने बहुत ही अच्छे तरीके से explain किया है इस circular के अंदर जो मैं आपके साथ अभी discuss करने वाला हूँ सबसे important चीज जो इसके अंदर उन्होंने यह discuss की है कि verification of marks अगर आपको करवानी है तो जैसे ही आपका result आता है उसके दो दिन बाद यह जो link है वो active हो जाएगा देखिए यहां पर लिखा है 2 day of the declaration of result तो इसकी fees 500 rupees है अब देखिए अपने marks को दुबारा जो है वो verify करवा सकते हैं इसके अंदर उन्होंने यह भी कहा है कि fifth day of the opening the link वो last date होगी आपको शाम को पांच मेरे से पहले पहले apply करना है मतलब you will be having approximately three days to apply for the verification of your marks इसके नेचे उसने बताया है कि अगर आपको जो आपकी answer books check करी गई है उसकी photo copy चाहिए अगर आपको लगता है जैसे कि आपने answer ठीक किया है बट उसके अंदर आपको marks proper ने मिले तो you can apply for the photo copy of answer book जो की 17th day of declaration of result आएगा मलबक की अगर एक तरीक को result आया है तो 18th date को यह link खुलेगा और इसके बिलको लगले दिन यह link बंद हो जाएगा तो you will be having approximately 24 hours आपको इसके उपर जो है वो बहुत जादा ध्यान देना है तो इसके नीचे उन्होंने एक बहुत important बात करने की कोशिश किया कि कैसे आप यह देख सकते हो कि हमारा जो revolution process है उसको कैसे आप अपलाई कर सकते हो तो the revolution apply करने के लिए भी आपका जो procedure है वो बहुत ही असान है वो 21st day जो है वो link जो है वो आपका एक्टिवेट होने वाला है तो 21st day जो आपका link एक्टिवेट होगा तो आपको उससे इसे apply करना है और उसके अगले दिन ही वो जो link है वो खतम हो जाएगा 100 rupees पर question के साबसे आप अपना question दुबारा से check करवा सकते हो अगर आपको लगता है कि आपने ठीक attempt किया है बट marks आपको genuine नहीं मिले right so उसका जो next जो नीचे लिखा हुआ है वो that is for private candidates कि जो private candidates है अगर तो वो दुबारा से अपना chance लेना चाहते है link to open on the subsequent date of the declaration of result वो उसी दिन ही शायद खोल जाएगा और सबसे important चीज है कि अगर आप India के अंदर है तो उसकी जो fees है that will be 300 per subject और अगर आप इंडिया के बाहर हैं तो उसकी fees will be 2000 rupees per subject so I just want you कि आप इसको अच्छे से एक बार देख लें detailed circular will be issued at appropriate time उसके बारे में भी मैं आपको बता दूँगा पहले तो आप इसको CBSE की साइट से डाउनलोड करके देख सकते हैं अगर आप चाहते हैं तो मैं link इसका description में दे दूँगा so hope you like this video और बाकी का जो है आप अपने examinations पे द्यान दीजिए बाकी जो बहुत important जो information आएंगी मैं साथ साथ ही आपके साथ share करता रहूंगा thank you very much